कहानी की शुरुआत में बताया जाता है कि जस्टिस नाम का एक शहर पहले आम शहरों की तरही था लेकिन फिर वहां कुछ ऐसी भयानक डरावनी घटनाए घटने लगी जिससे पूरा का पूरा शहर नर्क से भी बहतर बन गया लेकिन आखिर वहां ऐसी कौन सी खतरनाग घटन होने लगी चलिये जानते हैं तो कहानी की शुरुआत होती है बाबी नाम की एक लड़के को दिखाते हुए डेट बोडी को जंगल में दफना रहा था बाबी वहां का लोकल निवासी नहीं था और बाबी के माथे पर लगी चोट को देखकर लग रहा था कि मरने वाले लेकिन किसी तरह वह पुलिस से बच निकलता है पर तभी कुछ गायाई सड़क के बीचों बीच खड़ी थी उनको बचाने के लिए बाबी अपनी कार को एकदम से मोर देता है जिससे वह गायों से भरे खेत में पहुँच जाता है इससे उसे थोड़ी चोट लग गई थी क कुछ सेकंड बाद वहाँ पर जमीन अर्थक्वेक की वजह से जोर जोर से हिलने लगती है कि अचानक आसमान से एक चीज बाबी के सामने आकर नीचे गिरती है और सब कुछ शान्थ हो जाता है बैबी देखता है कि एक गाया आसमान से गिरने वाली उस चीज से दो टुकड दो में कट चुकी थी वह डरा हुआ उस चीज को छूने लगता है तो उसे पता चलता है कि वह एक इन्विजिबल वॉल है जो इतनी शाप थी कि इसकी वजह से कई घर भी दो गिस्सों में कट गए थे तभी वहाँ जोए नाम का एक लड़का आकर उससे पूछता है कि तु शेहर के उपर से उड़ रहा है एक प्लेन उसे इन्विजिबल वोल से टकरा कर क्रश हो जाता है जिसे देखकर लोग और भी ज्यादा घबरा गये थे और यह बात कन्फरम हो जाती है कि यह सिर्फ एक इन्विजिबल दीवार नहीं बलकी एक राउंड शेप दोन यानी लगता है कि अच्छा मौका है उनकी रेडियो रेटिंग्स को हाई करने का इसलिए वो दोनों सिगनल को ठीक करने में लग जाते हैं वही एक फायर ट्रक टाउन के दूसरी तरफ से आ रहा था जिसे देख बाबी ट्रक वाले को इस इन्विजिबल वाल की तरफ इशारा करत हुआ उसे रुखवा कर क्रेश होने से बचा लेता है थोड़ी देर बाद वहां इन्विजिगेशन करने के लिए कुछ पुलिस वाले आते हैं और इस इन्विजिबल वाल को समझना उनके बसकी बात नहीं थी उसी समय वहाँ पर एक शहर का काउंसिल जिसका नाम बीग जि हो रहे हैं इसके थोड़ी दूर घर पर जूनियर नाम का लड़का एंजी नाम की लड़की के साथ इंटिमेट हो रहा था एचपी पैसे से नस्थी और जॉय की बढ़ी बहन भी थी इंटिमेट होने के बाद जूनियर एंजी से कहता है कि मैं तुम से बहुत प्यार करता जिसमें मदर कैरोलाइन एलिस और उन दोनों की बेटी नूरी उसी टाउन की तरफ जा रही थी उन्हें इस बात की खबर नहीं थी कि डॉन ने उसे टाउन को कवर किया हुआ है दूसरी तरफ हम जूनियर नाम की एक इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर को देखते हैं जि जिसी खतरना प्लेन का हिस्सा हो सकता है जूलिया उसे औरत को इस बारे में इन्वेस्टिगेशन करने का वादा करती है पर वह अपने काम में ज्यादा बिजी होने के कारण उस पर ध्यान नहीं दे पाती वहीं बीग जिम रेडियो स्टेशन जाकर इमजेंसी अनाउंसमें करता है कैरोलिन जो एलिस और नूरी के साथ शहर में आ रही थी यह अनाउंसमेंट सुन लेती है पर उन्हें लगता है कि यह किसी तरह का अड़्वर्टाइजमेंट है इसलिए वहीं पर ध्यान नहीं देती और उनकी कार दोरों से टकराते टकराते बचती है क्योंकि उससे पहले दूसरी तरफ से आ, एक ट्रक उस दीवार से तेकरा कर ट्रेश हो जाता है, जिसे देखकर वह तुरंट अपनी कार के ब्रेक लगा देता है, इतने बड़े एसिडेंट को देखकर नूरी के दौरे पढ़ने लगते हैं, जिससे वह बेहोश हो जाती है, लेकिन बेहोश ह जूलिया का हस्बेंट भी डॉक्टर था, वह उससे मिलने जाती है, लेकिन उसे वक्त उसका हस्बेंट हॉस्पिटल में नहीं था, अस्पताल में जूलिया को पता चलता है कि उसका हस्बेंट संडे को कभी काम नहीं करता था, पर वह जूलिया को हमेशा जूट बोलता रह अस्पताल के बाहर हम बावी और एंजी को मिलते हुए देखते हैं दोनों को साथ देखकर जुनियर के अंदर एक अलक्सी जलन पैदा होती है वहीं अब टाउन के बॉर्डर्स को सैने को द्वारा सील कर दिया जाता है बहुत सारे साइंटिस्ट और एक्सपर्ट्स को भी इस अजीबो गरीब मुसीबत का असल कारण नहीं पता चलता पर कुछ घंटे बाद बिग जिम प्रोपिन के बारे में बात करने के लिए शरीफ से मिलता है यहां पर उनकी बातों से हमें पता चलता है कि उनको स्टोन के बारे में पहले से थोड़ा बहुत पता था पर वह इस पर खुल कर बात नहीं कर रहे थे, वही बाबी को उसे टाउन में एक दिन के लिए रुखना था और उसके पास रुखने के लिए कोई जगह नहीं थी, इसलिए वह अपनी कार में ही राद बिताने का फैसला करता है, तभी जूनियर उसके पास आता है और उसे एंजी दूर र कर रहे थे, इनमें जॉय भी था, जॉय एक लगके से वहां के हालात पर बात करने लगता है, लेकिन अचानक जॉय को दौरा अपने लगता है, और वह पिंक स्टार के बारे में बोलने लगता है, जैसे की पहले नूरी ने बोला था, वही जॉय की बहन एंजी घर पर अकेल कर दाता है कि उसके फादर अपनी फैमिली की सुरक्षा को लेकर हमेशा चिंतित रहते थे, इसलिए उन्होंने फैमिली के लिए ये शेल्टर बनाया था, वही दूसरी साइट जूलिया बाबी को अपने घर में ठहरने के लिए लाती है, तभी अचानक बाबी की नजर उसक सुबर की घटना फ्लेश बैक में दिखाई जाती है, जहां बाबी टाउन में जूलिया के हस्बेंट जो डॉक्टर थे उनसे मिलने आया था, वह उनसे कुछ पेमिंट की बात करता है, और डॉक्टर उसे पेमिंट देने से इंकार कर देता है, जिस वजह से उन दोनों में जगड़ा हो जाता है, और एक्सिडेंटली बाबी उसे गोली मार देता है, बाबी जानता था कि भले ही उसने उसे गलती से मारा है, पर उसे इसकी सजा मिलेगी और इससे बचने के लिए उसने उसकी बॉड़ी को जंगल में दफना दिया, वही प्रेजन्ट में सुबा जिसने पिछली रात सीजा के वक्त उसकी मदद की थी बेन, जोई से पिक स्टार के बारे में पूछता है, जो उसने रात को दोरा पढ़ने वक्त कहा था, लेकिन जोई को उसके बारे में कुछ भी याद नहीं आ रहा था, वही रेडियो स्टेशन में डोडी एक स्पेशल की मदद से दो के बाहर वाले, लोगों से कांटेक्ट करने में सक्सेस्फुल हो जाती है, वह सोलजर को आपस में बात करते हुए सुन सकती थी पर वह उनसे कुछ नहीं कहती, वहां सोलजर भी कनफ्यूज थे की आखिर यह इन्विजिबल वाल क्या है, दूसरी तरफ बिग वहां आता है, और उसे चैन के जरिये बैच से बांध देता है, वही बिगजिम लेस्टर को अपने साथ लेकर आता है, जो कि शरीफ का ही दोस्त था, शरीफ की मौत से वह बहुत दुखी, बहुत परेशान हो जाता है, जब लिंडा उनके आसपास नहीं होती, तब वह और बिगजिम पिछले महीने होने वाले प्रोपेन की इंपोर्ट के बारे में बात करते हैं, कि प्रोपेन के इंपोर्ट में उन तीनों का ही हाथ था, और उन्होंने टाउन वालों से यह बात चुपाई थी, शरीफ की मौत से कन्फरम हो गया था, कि वह उनकी इंवल्मेंट के बारे में किसी को कुछ नहीं बता पाएगा जो कि उनके लिए अच्छी खबर भी थी उसी दिन बाद में लिंडा पुलिस स्टेशन आता है तो देखती है कि बिग जिम शरीफ के ऑफिस में कुछ धून रहा है लिंडा के पुछने पर बिग जीम उसे कहता है कि वो वहाँ शर को तुरंत उसके घर भेजता है इसी बीच जूलिया जल्दी से रेडियो स्टेशन पर दोडी के पास जाती है जहां वह वहाँ दखती है कि वह लोग डिवाइस के जरिये डोन के बाहर खड़े सैनिकों की बातचीत सुन सकते हैं उनकी बात सुनने पर जूलिया को पता चलत है कि वह लोग जमीन खोद कर डोन को बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं पर वह इस काम में काम्याब नहीं हो पा रहे हैं इसके बाद जूनियर रेडियो के जरिये पूरी टाउन में डोन वाली खबर को फैला देती हैं जिससे लोगों में डर पैदा हो जाता है और लोग घबरा जाते हैं वहीं जोई और बेन बॉर्डर के पास साइंटिस्ट को अपना काम करते हुए देखते हैं साइंटिस्ट ये देखते हैं कि डॉन के उपर पानी का क्या असर होता है पर उन्हें ज्यादा कुछ समझ नहीं आ रहा था जिससे वह किसी नतीजे पर नहीं चैन मिल जाता है पर तभी जुनियर वहाँ आ कर उसे देख लेता है जुनियर उससे पूछता है कि क्या तुम एंजी के साथ सोए थे यहां बाबी को लगता है कि शायद उसने उसे चैन धून्दते हुए देख लिया है और इसलिए वह जुनियर को ऐसे ही वहाँ से जाने नहीं दे सकता था इसलिए वह जुनियर को बहुत बुरी तरह से पीटने लगता है वही हम देखते हैं कि लेस्टर शरीफ के घर पहुंच कर प्रोपेन इंपोर्ट के पेपर को ढूंडने लगता है कुछ टाइम बाद उसे वह पेपर्स ड्राइवर में मिल जाते हैं तभी व होने जला देता है जब वह वहां से जाने लगता है तो उसका पैव लगने से पेपर्स की आज घर के पदू पर लग जाती है जिससे आग की लप्टे पूरे घर में फैल जाती है और पूरा घर जलने लगता है जिससे देखकर जल्दी ही बहुत सारे लोग जमा हो जाते हैं और आग बुझाने की कोशिश करते हैं पर फायर ट्रक के बिना आग बुझाने नामुम्किन था अगर वह लोग घर को जलने देते तो डोन के अंदर का टेंपरेचर बहुत बढ़ जाता है जिससे लोगों की जान भी जा सकती थी इसलिए सब मिलकर आग बुझाने में लग ज जाती है आखिर में जिम लोडर लेकर आता है और घर को गिरा देता है तब कहीं जाकर आग शान्त होती है इसके बाद सारे ठके हुए लोग इकठा होते हैं उनमें से पॉल नाम का एक पुलिस वाला प्रेस्टेट होकर कहता है कि हम सभी लोग इस टॉम से कभी भी बाहर नह निकाल पाएंगे क्योंकि यह डोन आख से जो दुवा निकला है उससे बाहर नहीं निकलने दे रहा वह कहता है कि हम सभी इस डोन के अंदर ही मरने वाले हैं इतना कहता हुआ वह हवा में गोली चला देता है क्योंकि डोन से टकरा कर एक दूसरे पुलिस वाले को लग जाती क्योंकि उसके घर में जैनरेेटर था जोकि उस टाउन के गिनी चुने घरों में ही था उधर लिंड़ा पुल को जिल लेकर आती है वहाँ कुछ लोग पुलिस स्टेशन के बाहर प्रोटेस्ट कर रहे थे असल में वह लोग पुलिस की घटिया सिस्टम का विरोध कर रहे थ जिम उन सब को ये कह कर शांत करता है कि जरूरत पढ़ने पर उन सब की मदद की जाएगी लोक अप में बंद होने के बाद पॉल को होट अटेक आ जाता है जिससे लिंडा उसकी मदद के लिए दौन कर अंदर जाती है लेकिन तभी उसे पता चलता है कि पॉल सिर्फ अटेक आ जाल में फसाना पड़ेगा इसलिए वह उसे अपने बचपन की यादे साजा करती है जब वह दोनों एक बंद टनल में जाया करते थे और कहती है कि हो सकता है दोन का ट्रेनेल पर असर नहीं हुआ हो तो वो लोग बाहर जा सकते हैं यहां पर एंजी सोचती है कि अब वह उस लेकर गया है लिंडा तुरंत उसकी तेलास में जगल की और निकल जाती है क्योंकि उसे पता था कि पोल अक्सर शिकार करने जंगल की तरफ जाया करता था वहीं जिम पॉल को पकड़ने के लिए एक टीम तयार करता है उधर रस्टोरेंट में बैटी कैरोलीन को नूरी की फ इसके बाद वह लोग जंगल में जाने लगते हैं रास्ते में बार भी अपनी खूबिया दिखाता हुआ उनसे कहता है कि वह मिलिटरी में भी रह चुका है वहीं दूसरी और जूलिया जूनियर को टनल की तरफ जाते हुए देखती है वह उसे रोक कर पूछती है कि वह बै पहले कभी किसी लड़की के साथ अकेला नहीं रहा था इसलिए थोड़ा नर्वस फील कर रहा था जबकि नूरी कॉन्फिडेंट थी और बातचीत में भी हाजिर जवाब थी तभी बेन और दो लड़कियों को अपने साथ लेकर उसके घरा जाता है जिन्हें फोन चार्च क टाइम पॉल एक लड़के की टांग में गोली मार देता है दूसरा लड़का भी उसे संभालने के लिए वही रुख जाता है जबकि जिम और बावी पॉल के पीछे भागते हैं दूसरी तरफ जूनियर टनल के आखिरी से पहुँच जाता है जहां पहुँचकर उसे पता च तरह उसे इन्विजिबल बाल को मुख्य मारने लगता है जिससे जूलिया उसे रोकती है फिर दोनों बैट कर बात करने लगते हैं जूलिया उसे बताती है कि अपने पास में की गई एक गलती की वज़ह से वह जर्नलिस्ट की इस बेकार सी जॉब में फंस गई है उधर जो नूरी सब कुछ हैंडल करने के लिए आगे बढ़ती है पर मामला और भी ज़्यादा गर्म हो जाता है लेकिन इससे पहले की कुछ गलत होता तभी लाइट ही चली जाती है नूरी इस बात से बहुत खुश होती है कि जोई ने उस बहस में उसका साथ दिया वही जंगल में पाबी और जिम पॉल तक पहुंच जाते हैं पर पॉल ने अपनी राइफल निकाल रखी थी जिससे वह जिम को मारने ही वाला था कि तभी पीछे से लिंडा आकर उसे शूट कर देती है दूसरी साइड कैरोलीन जोई के घर जाकर अपनी बेटी नूरी से मिलती है वह नूर शेल्टर में एंजी के पास जाता है लेकिन इस बार उसके हाथ में फर्स्टेट कित थी एंजी उसके जखमों पर मरहम पट्टी करती है और चुपके से सीज़ अपने पास रख लेती है वही हम देखते हैं कि जूलिया और बाबी दिन भर की ठकान के बाद वापस घर लोट झाल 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 झाल